हेलो स्टूडेंट, मुख्य परीक्षा संग्राम सीरीज के तहत आज हम समाजशास्त्र sociology के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। किस प्रकार उनको लिखा जाएगा, उसका अप्रोच क्या होगा, इसी पर आज की पूरी वीडियो है। यहाँ पर हम ये देखेंगे कि एक ही प्रश्न को दो नंबर, चार नंबर, आठ और दस नंबर पे पूछा जाए तो किस प्रकार का उसका उत्तर होना चाहिए, आंसर फॉर्मेट कैसा होना चाहिए, हम इसी पर आज चर्चा करेंगे। आइए देखते हैं। तो समाजशास्त्र का एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, एक कॉन्सेप्ट है, वो है सामाजिक अंतःक्रिया, सोशल इंटरेक्शन। परीक्षा में यह आएगा कि सामाजिक अंतःक्रिया से आप क्या समझते हैं, तो ये आपका दो से लेकर चार नंबर का फ्रेम होगा फिक्स। सामाजिक अंतःक्रिया से आप क्या समझते हो? Exactly define the social interaction in sociology, यानी समाजशास्त्र में सामाजिक अंतःक्रिया क्या है ये आपसे पूछ रहा है। देखते हैं सामाजिक अंतःक्रिया है क्या, और फिर इसको हम लोग तीन से चार लाइन में कैसे लिखा जाए हम ये देखेंगे। तो अंतःक्रिया इंटरेक्शन मतलब क्या है, तो देखिए परिभाषा से पहले इसके कुछ आवश्यक तत्वों पर हम चर्चा करते हैं। बेसिक एलिमेंट्स क्या-क्या चाहिए इसके लिए। सबसे पहले यहां पर आपको दो पक्ष चाहिए, दो साइड होनी चाहिए, अर्थात that is the mean दो व्यक्ति हो सकते हैं, पर्सन टू पर्सन। ये एक व्यक्ति का पूरे ग्रुप के साथ या एक ग्रुप का दूसरे ग्रुप के साथ। तो individual to individual, individual to group and group to group. तो पहला है इसका एलिमेंट, बेसिक तत्व, वो है दो पक्ष होने चाहिए जिनके बीच होगी सामाजिक अंतःक्रिया। दूसरा है सामाजिक अंतःक्रिया के लिए दो पक्ष होने चाहिए, उन दोनों पक्ष के बीच संपर्क होना चाहिए, कांटेक्ट होना चाहिए। और तीसरा, कांटेक्ट के साथ उनके बीच में संचार होना चाहिए, कम्युनिकेशन होना चाहिए। तब जाकर सामाजिक अंतःक्रिया होगी। तो तीन तत्व होने चाहिए, दो पक्ष होने चाहिए, उनके बीच में कांटेक्ट होना चाहिए और एक है आपका कम्युनिकेशन। इसको एक एग्जाम्पल के माध्यम से देखते हैं और फिर इसकी एक परिभाषा, इसकी एक डेफिनेशन हम लोग अरेंज करेंगे। एक एग्जाम्पल हम लोग क्रिएट करते हैं। सपोज करें कि दो व्यक्ति हैं, हम लोग पर्सन टू पर्सन ले लेते हैं, दो व्यक्ति हैं ए एंड बी। तो पहला कंडीशन फुलफिल हुआ। अब ये कांटेक्ट में आते हैं, संपर्क में आते हैं। यहां समझिएगा कांटेक्ट आपके दो प्रकार के हो सकते हैं, है ना, दो तरीके से संपर्क हो सकता है। एक होगा डायरेक्ट कांटेक्ट और एक होगा आपका इनडायरेक्ट कांटेक्ट, अर्थात प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष संपर्क। प्रत्यक्ष संपर्क का मतलब होता है जैसे कि आप कोचिंग में पढ़ते हैं, स्कूल में पढ़ते हैं, तो अपने टीचर से आप डायरेक्ट कांटेक्ट में हैं। पर जब ऑनलाइन पढ़ते हैं, है ना, तो जो ऑनलाइन जो टीचिंग है वहां पर जो इंटरेक्शन है, वहां पर जो कांटेक्ट है, वो आपका इनडायरेक्ट है। तो यहाँ पर हम लोग एग्जाम्पल के लिए लिख लेते हैं ऑनलाइन टीचिंग, ऑनलाइन स्टडी, दोनों तरफ से हो सकता है। तो कांटेक्ट, चलिए हम लोग मान लेते हैं कि दो पर्सन हैं, वो दोनों मिलते हैं, यानी उनके बीच में डायरेक्ट कांटेक्ट होता है। अब ए ने बी को देखा, कांटेक्ट में आया, तो उसने बी की तरफ एक क्रिया किया। क्रिया मतलब action of A towards B, यानी ए का बी की तरफ किया गया एक एक्शन है, एक क्रिया है। मान लीजिए कि वो बोल रहा है कि गुड मॉर्निंग। अब ए ने बी को किया, अब यहां पर वो जो क्रिया है उस बी के लिए पहले बननी चाहिए उत्तेजना। उत्तेजना मतलब होता है स्टिमुलेट करना।
यानी ए का जो वो एक्शन है, वो जो कहना है, वो बी के लिए बनना चाहिए एक एक्साइटमेंट, उसे स्टिमुलेट करना चाहिए अंदर से। और जब वो स्टिमुलेट हो जाएगा, उत्तेजित हो जाएगा, तब बी ए की तरफ उसकी उस क्रिया की प्रतिक्रिया करेगा। इसको हम लोग रिएक्शन कहते हैं। तो तीन यहां पर टर्मिनोलॉजी है, एक्शन, स्टिमुलेशन एंड रिएक्शन, क्रिया, उत्तेजना एवं अनुक्रिया या प्रतिक्रिया। तो अब ये जो आपका हुआ, ये जो प्रोसेस है ए टू बी, इसे ही हम कहते हैं सामाजिक अंतःक्रिया, सोशल इंटरेक्शन। तो यहां से इसकी एक सरल परिभाषा निकलेगी कि जब दो या दो से अधिक पक्ष के मध्य क्रिया एवं प्रतिक्रिया होती है तो उस प्रक्रिया को हम सामाजिक अंतःक्रिया कहते हैं। किंतु क्रिया एवं प्रतिक्रिया के लिए दोनों का संपर्क में होना अति आवश्यक है और उनके बीच उचित संचार का माध्यम होना चाहिए। ये हो गई परिभाषा, दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच क्रिया एवं प्रतिक्रिया या अनुक्रिया को हम लोग सामाजिक अंतःक्रिया कहते हैं। इस सामाजिक अंतःक्रिया के लिए दोनों का संपर्क में होना आवश्यक है और दोनों पक्ष के मध्य संचार के उचित साधनों का होना आवश्यक है, तभी यह माना जाएगा कि उनके बीच में एक प्रॉपर, एक सही सामाजिक अंतःक्रिया हुई है। तो ये आपका दो और चार नंबर पे ये उसका डेफिनेशन। आप चाहें तो उसके बेसिक एलिमेंट्स या अनिवार्य तत्व के रूप में इन तीनों चीजों का उल्लेख भी कर सकते हैं। और बहुत ही सिंपल सी प्रक्रिया है। और यहीं से हम निकाल के लाएंगे अपना अगला प्रश्न। अब जैसा कि हमने देखा कि जो सामाजिक अंतःक्रिया है, जो दो व्यक्ति लिया था हमने एग्जाम्पल में, चलिए दो ही दो व्यक्ति ले लेते, ए और बी के बीच हो रहा है क्रिया और प्रतिक्रिया, जिसको हमने नाम दिया सामाजिक अंतःक्रिया। अब देखिए, यदि यह अंतःक्रिया जो ए और बी के बीच में हो रहा है, यदि यह निरंतर हो रहा है, कंटिन्यूअस, मतलब वो लोग डेली मिल रहे हैं। तो जब निरंतर जब ये होगा तब यह एक विशिष्ट परिणाम की ओर जाएगा, एक स्पेसिफिक रिजल्ट देगा ये आपको। तो when continuity is found in between social interaction and towards the specific result, यदि सामाजिक अंतःक्रिया में निरंतरता पाई जाए और वह एक निश्चित परिणाम की ओर अग्रसर हो तो हम इसे सामाजिक प्रक्रिया कहते हैं, सोशल प्रोसेस। तो सोशल प्रोसेस का मीनिंग क्या हुआ कि जब सामाजिक अंतःक्रिया में निरंतरता पाई जाए और वह प्रक्रिया, वह अंतःक्रिया एक निश्चित परिणाम की ओर अग्रसर हो, तो इस प्रक्रिया को हम लोग sociology में, समाजशास्त्र में सामाजिक प्रक्रिया कहते हैं। अब यहां पर यह आता है कि सर सामाजिक जो प्रक्रिया हम लिखे हैं ये कौन सा रिजल्ट है? तो आप समझिए कि अगर दो व्यक्ति लगातार मिल रहे हैं तो कहीं ना कहीं इनके बीच में एक रिलेशन डेवलप होगा, एक संबंध का विकास होगा, और वो संबंध ही कहलाता है विशिष्ट परिणाम अर्थात स्पेसिफिक रिजल्ट। अब ये संबंध के दो रूप हो सकते हैं, समझिएगा किस, यानी जो परिणाम है ये दो तरीके से हो सकते हैं। संगठनात्मक एवं विघटनात्मक, यानी ऐसा परिणाम जो समाज को जोड़ेगा और ऐसा रिजल्ट जो समाज को तोड़ने का काम करेगा। जैसे कि एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे कि कोऑपरेशन, सहयोग। तो सहयोग की भावना ये एक रिजल्ट है जब वो लगातार उनके बीच में सामाजिक अंतःक्रिया हो रही थी, तो ये समाज को जोड़ने का काम करेगा। इसी प्रकार विघटनात्मक में जाएं हम लोग तो यहां पर इसका उल्टा वाला कॉन्सेप्ट और वो है आपका संघर्ष, कॉन्फ्लिक्ट, जो समाज को तोड़ने का काम करेगा। और इन दोनों के बीच में हम अध्ययन करेंगे प्रतिस्पर्धा अर्थात कंपटीशन। तो कोऑपरेशन, कंपटीशन एंड कॉन्फ्लिक्ट। यहां पर जो प्रतिस्पर्धा है इसको मैंने दो रूप में लिया है, हम पढ़ेंगे अभी। अगर ये कंपटीशन हेल्दी हो तो ये समाज का विकास करता है, समाज को जोड़ता है। पर अगर कंपटीशन गलत तरीके से किया जाए, अनएथिकल तरीकों से किया जाए, तो फिर ये समाज को तोड़ने का काम करता है। तो दोनों रूप में कंपटीशन को हम देखते हैं, एसोसिएटिव फॉर्म में भी और डिसएसोसिएटिव फॉर्म में भी, अर्थात संगठनात्मक और विघटनात्मक दोनों रूप में आप इस कंपटीशन को देख सकते हैं। अभी डिपेंड करेगा कि कंपटीशन या प्रतिस्पर्धा किस स्तर पे है और किन साधनों का इसमें प्रयोग किया जा रहा है। तो देखिए, तो सामाजिक अंतःक्रिया अगर वो कंटिन्यूअस हो रहे हैं तो वो एक रिजल्ट देंगे, तो फिर उस प्रोसेस को हम कहते हैं सोशल प्रोसेस। इसके दो फॉर्म हैं, एक जो समाज को जोड़ेगा एसोसिएटिव फॉर्म, और एक होता है डिसएसोसिएटिव फॉर्म, अर्थात समाज को तोड़ने का कार्य। जोड़ेगा उसका एग्जाम्पल है कोऑपरेशन या सहयोग, तोड़ने वाला काम वो है आपका संघर्ष। और प्रतिस्पर्धा और या कंपटीशन को हमने इन दोनों के बीच में रखा है, क्योंकि प्रतिस्पर्धा में दोनों संभावनाएं होती हैं। अगर सही तरीके से किया जाए तो यह हमेशा समाज के लिए पॉजिटिव रहा है, इसलिए यहां आ जाता है। पर अगर गलत साधनों द्वारा किया जाए तो फिर वो समाज को तोड़ने का काम करता है, इसलिए इसको हमने यहां पर भी रख दिया है। अब हम पढ़ेंगे तीन टॉपिक, सहयोग, प्रतिस्पर्धा और संघर्ष, जिसमें से प्रतिस्पर्धा और संघर्ष बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो जो अगला प्रश्न है पीएससी का, वो प्रश्न यही होगा कि सहयोग क्या है, सहयोग के प्रकार बताइए। तो सहयोग, that means cooperation, is a result of social interaction between two side. यह सामाजिक अंतःक्रिया का एक विशिष्ट परिणाम है।
अब देखिए इसमें होता क्या है। जैसे मान लीजिए ये एक समूह है और इसमें ये मेंबर्स हैं, तो सहयोग का मतलब ये है कि इन सब का कुछ उद्देश्य होगा, कॉमन मोटिव। एक समान उद्देश्य के लिए समूह के सारे सदस्य मिलजुल कर प्रयास करेंगे। तो the collective effort of the group members for the common objective is known as cooperation. समूह के सदस्यों का समूह के एक सामान्य उद्देश्य के लिए मिलजुल कर किया गया प्रयास ही आपका सहयोग है। तो ये इन तीनों को मिला देंगे जिससे एक परिभाषा बन जाएगी। तो कॉमन ऑब्जेक्टिव है, सामान्य उद्देश्य है। जैसे परिवार ले लीजिए आप, फैमिली, तो फैमिली में जो मेंबर्स हैं उनका एक सामान्य उद्देश्य होता है। उस उद्देश्य के लिए परिवार के सभी सदस्य मिलकर काम कर, ये जो मिलकर काम करने वाली जो भावना है उसको ही हम कहते हैं क्या, सहयोग। अब sociology में इस सहयोग के तीन प्रकार हैं, तीन टाइप्स हैं। एक है प्राइमरी, एक है आपका सेकेंडरी और एक है आपका टर्सरी, यानी प्राथमिक, द्वितीयक एवं तृतीयक सहयोग। अब ये क्या है? ये सहयोग के तीन कैटेगरी या प्रकार है। तो जो प्राथमिक सहयोग है, समझेगा इसको, बहुत ही सामान्य है ये। प्राथमिक सहयोग का मतलब है कि जो समूह है, चलिए समूह को हम काट देते हैं, सामान्य हम दो व्यक्तियों की बात करते हैं। तो यहां पर होता है निस्वार्थ भाव, सेल्फलेस।
जैसे कि आपके पेरेंट्स, हमारे पेरेंट्स, तो इनके लिए जो इनका परिवार है, इनकी फैमिली है, तो जो पेरेंट्स हैं इनके लिए जो इनकी फैमिली है, इनके बच्चे हैं, तो वहां पर जो उनके मन में जो सहयोग है वो पूर्णतः निस्वार्थ की भावना से होता है, कंप्लीट सेल्फलेस। तो ऐसे सहयोग को हम लोग प्राइमरी या प्राथमिक सहयोग कहते हैं। द्वितीयक की हम बात करें तो मॉडर्न सोसाइटी में जितने भी संबंध हैं उनके बीच पाया जाने वाला जो सहयोग है वो इसका एग्जाम्पल है, क्योंकि यहां पर आता है स्वार्थ। और आज की जनरेशन में, आज के समाज में सारे संबंध, हर प्रकार के जो सहयोग है उसके पीछे कहीं ना कहीं सेल्फिशनेस है, है ना, स्वार्थ की भावना है। और जो तीसरा है आपका टर्शरी, ये सिचुएशन बेस्ड है, परिस्थितियों के अनुसार होता है। जैसे मान लीजिए कि अभी भारत का किसी के साथ वॉर हो जाए, युद्ध, इंडिया एंड पाकिस्तान वॉर, अगर ऐसी कोई सिचुएशन आ जाए तो देश की सारी पॉलिटिकल पार्टीज, पूरे कंट्री के सारे लोग सारे मतभेद भूलकर अपने देश की सरकार का क्या करेंगे, सहयोग करेंगे। तो सारे लोग यहां पर सहयोग करेंगे, क्योंकि ये परिस्थितियां ऐसी हैं अपने देश के साथ, अर्थात सरकार के साथ। यहां पर बीजेपी है कि कांग्रेस है, ये मैटर नहीं करेगा। यहां पर अब रहेगा कंट्री की बात हो रही है, सिचुएशन ऐसी है तो इस सिचुएशन में पूरा देश अपनी सरकार के साथ खड़ा है और उसके साथ कर रहा है क्या, सहयोग। तो ये होते हैं तीन प्रकार के सहयोग। तो प्राइमरी का मतलब होता है जहां पर सेल्फलेस रिलेशंस हो, जहां पर संबंधों में निस्वार्थ की भावना हो, द्वितीयक जहां पर स्वार्थ होता है, यानी सहयोग होगा पर वो अपने अपने स्वार्थ के लिए होता है, और मॉडर्न सोसाइटी के सारे रिलेशंस इसी कैटेगरी में। तीसरा, इट्स बेस्ड ऑन सिचुएशन, कुछ कंडीशंस ऐसी आती हैं जहां पर सहयोग करना होता है, सारे मतभेद को हम वहां पर भूल जाते हैं। तो ये सहयोग की तीन कैटेगरी है, तीन प्रकार है, प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्सरी। अब आते हैं हम अगले कॉन्सेप्ट पे, जिसका नाम है प्रतिस्पर्धा, कंपटीशन। अब इसका मीनिंग क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट है, समझिएगा। तो कंपटीशन, तो इसके लिए भी दो पक्ष चाहिए, समझिएगा, ए और बी, ये दो व्यक्ति हो सकते हैं, दो कंपनी हो सकती है, दो टीम हो सकती है, कुछ भी, बहुत सारे स्टूडेंट हो सकते हैं, पर कम से कम दो होने चाहिए, एटलीस्ट टू। और कंपटीशन का मतलब है फॉर वन, यानी ए और बी कंपटीशन करेंगे किसके लिए, वो करेंगे सी के लिए। और सी ऐसा है जो दोनों में बराबर बांटा नहीं जा सकता, यानी मिलेगा किसी एक को ही। अगर वो बांटी जा सकती तो फिर कंपटीशन होगा ही नहीं। तो कंपटीशन यानी प्रतिस्पर्धा का मतलब जब दो या दो से अधिक व्यक्ति या समूह किसी एक ही चीज को प्राप्त करने का प्रयास करते हैं और वह चीज आपस में बांटी नहीं जा सकती है, तो इस प्रक्रिया को हम लोग प्रतिस्पर्धा कहते हैं। तो कंपटीशन के लिए बहुत आवश्यक है उस सी का होना, उस तीसरे पक्ष का होना, बस इतना ही है। अब इसकी विशेषताएं क्या हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको संघर्ष के साथ इसे कंपेयर करना होगा। तो क्या-क्या इसकी विशेषताएं होंगी, 5 से 6 पॉइंट में आप देखिए इसके कैरेक्टरिस्टिक्स को।
पहला, यह अचेतन प्रक्रिया है, अनकॉन्शियस। बताता हूं क्या है इसका मीनिंग। दूसरा, कंटिन्यूअस है। तीसरा, सार्वभौमिक है, यूनिवर्सल है, अहिंसात्मक है, नॉन वायलेंट इन नेचर। तीसरे पक्ष का होना आवश्यक है। ये पांच पॉइंट। तो अचेत, और एक और बहुत महत्वपूर्ण है, ये अव्यक्तिगत होता है, इम्पर्सनल। अभी क्या है इसको समझिए। अचेतन मतलब जिससे आपका कंपटीशन हो रहा है, जनरली आप उसके बारे में नहीं जानते, ठीक है। निरंतर समाज में हर जगह कहीं ना कहीं यह होते ही रहता है। यह जीवन के किसी भी स्टेज पर जाकर रुकने वाला नहीं है। सार्वभौमिक है, विश्व के सारे समाज में हर सोसाइटी में यह पाया जाता है। अहिंसात्मक है, वायलेंट नहीं होना चाहिए। तीसरा पक्ष की आवश्यकता, और अव्यक्तिगत का मतलब यह है कि जो भी आपके कॉम्पिटिटर हैं आप उनके प्रयासों से बिल्कुल अनभिज्ञ हैं, यानी सामने वाला क्या कर रहा है यह आपको नहीं पता होता। जैसे आप लोग एग्जाम दे रहे हैं, पीएससी की तैयारी कर रहे हैं, तो दोनों चीजें हैं, आप अपने कॉम्पिटिटर को नहीं जानते, लाखों स्टूडेंट होंगे जनरली, और साथ ही साथ कौन क्या पढ़ रहा है ये भी आप नहीं जानते। आप सिर्फ अपने मेरिट पे काम करते हो, मुझे क्या करना है। हाँ, इसके कुछ एक्सेप्शनल केस हैं, जैसे कोई खेल खेल रहे हैं आप, क्रिकेट खेलने जा रहे हैं, तो वहां पर आप अपने सामने वाले के प्लेइंग 11 को जानते हो और शायद उनके एफर्ट को भी आप जान सकते हो। पर जनरली अगर हम बात करें सामान्यतः तो प्रतिस्पर्धा में है ना प्रक्रिया अचेतन होती है, अनकॉन्शियस प्रोसेस होता है ये।
अब इसी को हम लोग अप्लाई करेंगे आपके संघर्ष में, सेम इसी पॉइंट को। अब देखिए संघर्ष, अब इसमें भी कम से कम दो पक्ष चाहिए, दो या दो से अधिक, ठीक। और सबसे इंपॉर्टेंट जो इसकी डेफिनेशन बनेगा वो है हिंसा या हिंसा करने की धमकी। आवश्यक नहीं कि वायलेंस हो, कभी-कभी हम लोग ऐसा करने का थर्ड अर्थात धमकी दे देते हैं। तो जब हम लोग सामाजिक प्रक्रिया के अंतर्गत सामने वाले को नीचा दिखाने के लिए, उस पर अपने डोमिनेंस के लिए हम हिंसा का सहारा लेते हैं या हिंसा करने की धमकी देते हैं, तो फिर वह प्रक्रिया कहलाती है क्या? संघर्ष। ध्यान रखिएगा, प्रतिस्पर्धा और संघर्ष में डिफरेंस है। अगर प्रतिस्पर्धा में हिंसा आ जाए, वायलेंट हो जाए, तो फिर ये प्रतिस्पर्धा संघर्ष बन जाती है। बट संघर्ष के लिए किसी तीसरे पक्ष की जरूरत नहीं है, इस बात को ध्यान रखना है, ठीक। तो अगर हम इसकी विशेषताओं की बात करें तो पहला तो है हिंसा या हिंसा की धमकी, यानी कुल मिलाकर हिंसा है, चाहे करो चाहे करने की धमकी दो, डेफिनेशन यही है। दूसरा चेतन है। ये चेतन का मतलब यह है कि जिससे हिंसा होने वाली है या हो रही है उसके बारे में आप जानते हो। अनिरंतर है ये, ये समाज में हमेशा नहीं होता, होगा फिर रुक जाएगा, कंटिन्यूअस प्रोसेस नहीं है, डिसकंटिन्यूअस प्रोसेस है ये।
सार्वभौमिक है, ये भी यूनिवर्सल इन नेचर है, हर जगह पाया जाएगा ये। तो देखिए, तो ये जो पॉइंट्स हम बना रहे हैं, आप देख रहे हैं कि ये बिल्कुल इसका उल्टा हमने पढ़ रखा है कहां पर, प्रतिस्पर्धा में, कंपटीशन में। तो कंपेयर करने बोल सकता है, ये व्यक्तिगत होता है, यानी आप सामने वाले से परिचित भी होंगे, उनके प्रयासों को जानते भी रहेंगे। हाँ, एक चीज यहां पर यह है कि यहां पर कोई तीसरा पक्ष नहीं होता। तो अब देखिए, आप एक साथ दोनों को पढ़ सकते हैं। तो इसी को अगर हम उल्टा कर दें तो आप प्रतिस्पर्धा और संघर्ष में अंतर भी स्पष्ट कर लेंगे। देखिए अभी हम करते हैं। अब प्रतिस्पर्धा अहिंसात्मक है, अचेतन है, निरंतर है, उल्टा कर रहे हैं, सार्वभौमिक दोनों हैं, ये गैर व्यक्तिगत है। और ये देखिए एक पॉइंट और बना दिया हमने, वो ये है कि तीसरे पक्ष का होना आवश्यक है। तो ये आपके CGPSC के बहुत सारे फ्रेम को क्लियर कर दिया। ठीक है, क्या क्या फ्रेम क्लियर किया इसने, तो अगर आप पूरा देखें तो आपको समझ आएगा कि हमने एक फ्रेम में बहुत सारे प्रश्न किए। अब मान लीजिए प्रश्न आ रहा है पीएससी में कि संघर्ष किसे कहते हैं, उसकी प्रमुख विशेषताओं को बताइए, है ना। Explain the meaning of conflict and write their characteristics. तो आप बताएं और ये उसके पांच छह आपने विशेषताएं बता दी चार नंबर पे। अब प्रश्न आ रहा है कि कंपटीशन एंड कॉन्फ्लिक्ट में डिफरेंस बताइए, अंतर स्पष्ट करें। तो ये देखिए फाइव पॉइंट्स में इन दोनों के बीच में अंतर है। तो विशेषताएं याद हो जाएंगी तो आपको अंतर भी याद हो जाता है।
अगर सहयोग पूछता है, सहयोग को पूछने का तरीका अलग है। सहयोग में बहुत कुछ है, उसकी डेफिनेशन है, कंटेंट्स हैं और उसके टाइप्स हैं, उसके प्रकार हैं, तो इस पे आप बात कर सकते हैं। एक प्रश्न होगा कि सामाजिक प्रक्रिया ही क्या है, ये दो चार नंबर पे हो सकता है। और एक प्रश्न होगा वो है सामाजिक अंतःक्रिया, जिसको हमने इसके पहले वाले स्लाइड में देखा था। सामाजिक अंतःक्रिया ये मैंने आपको विथ एग्जाम्पल समझाया है, उसके इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स बताए हैं और इसी से आप बना सकते हैं उसकी एक अच्छी डेफिनेशन। तो ये तरीका होना चाहिए CGPSC Mains में कि हम कंटेंट को अगर पढ़ लें तो जैसा क्वेश्चन एग्जाम में आएगा उसके अनुसार हम उसे लिख पाए। तो पहले इंपॉर्टेंट है कंटेंट। तो आंसर राइटिंग के लिए आंसर फॉर्मेटिंग ये आना चाहिए और कुछ इस प्रकार से पढ़ा जाए ताकि बिना रिवीजन के भी आप एग्जाम में लिख पाए। तो ये तरीका होना चाहिए, यानी how to approach in theory, तो ये उसका अप्रोच है। सिनॉप्सिस पैटर्न में आप उसे बनाएं, माइंड में उसका एक फ्रेम रखें, टू फोर एट का वो डिफरेंस पता होना चाहिए, कितने कंटेंट कहां यूज करना है। इट्स अ राइटिंग स्किल और वो आपका ऑन स्किल है, उसी पे आप कार्य करते हैं। तो आई थिंक कुछ यूजफुल रहा ये वीडियो आपके लिए। ये बताता है कि sociology जो एक थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है, जिसको मोस्टली हम रट्टा मारते हैं, बिल्कुल नहीं, इससे रट्टा मारने की जरूरत नहीं है। इस पर भी एक साइंटिफिक अप्रोच की तरीके से स्पाइडरल आप स्टडी कर सकते हैं। बिंदुवार बनाइए, सिनॉप्सिस बनाइए, लंबे समय तक याद रहता है। तो थ्योरी को रट्टा मारने से बेटर है कि सिनॉप्सिस पैटर्न पॉइंट वाइज इसे डील कीजिए, ये आपको Mains में बहुत हेल्प करेगा। तो आई थिंक आज की ये वीडियो आपके लिए काफी यूजफुल होगा। आगामी वीडियो में हम sociology की और भी कुछ इंपॉर्टेंट कंटेंट्स और टॉपिक पे डिस्कस करेंगे, कैसे लिखा जाएगा हम इस पर भी डिस्कस करेंगे। Thank you.